So hi guys, Prem here, welcome back to my channel. So guys, आज हम बात करने वाले Facebook Lite में एक ऐसी फीचर है जिसे ऑन करते ही आप लोग 40% तक डाटा बचा सकते हैं Facebook Lite में। तो गाइस इसी बात पर लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सबसे पहले गाइस क्या, क्या करना है, सबसे पहले आप लोग को फेसबुक को ऑन कर देना है, Facebook Lite को ऑन करना है। Then guys Facebook Lite को ऑन करते ही आप लोग को सबसे पहले ऊपर में फोर थ्री डॉट का ऑप्शन देखने को मिलता है, थ्री डॉट पे क्लिक कर देना। Then guys three three dot पे क्लिक करते ही गाइस आप लोग को थोड़ा सा नीचे आना होगा और यहाँ पे आप लोग को सेटिंग का ऑप्शन दिखता है, सेटिंग पे क्लिक कर देना है। सेटिंग पे क्लिक करते ही गाइस आप लोग को यहाँ पे थोड़ा नीचे में यहाँ पे आपको प्रीफरेंसेस के सेक्शन पे आपको मीडिया का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। Then guys click करते ही आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं डाटा सेविंग मोड आप लोग का ऑफ रहेगा, तो आप लोग चाहते हैं कि डाटा सेविंग मोड ऑन कर दे जिससे हमें डाटा बहुत ज़्यादा बचे और इससे हमें कुछ फ़ायदा हो। तो गाइस क्या कर सकते हैं, आप लोग डाटा सेविंग मोड को ऑन कर सकते हैं, लेकिन यहीं पे रुकिए गाइस, इससे बेस्ट फीचर मैं आपको बताऊंगा। डाटा सेविंग मोड ऑन करने से आप लोग का Facebook Lite में जो फ़ोटोज़ देखेंगे उसकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी, वीडियोज़ की क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। लेकिन इसी बात पे मैं आपको एक ऐसी थॉट बताऊंगा, से एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप लोग को हेल्प मिलेगी। तो क्या करना है गाइस, आप लोग को इसे ऑफ कर देना है। Then guys आप लोग को यहाँ पे नीचे फ़ोटो का ऑप्शन देखने को मिलता है, फ़ोटो क्वालिटी, जिसे आप लोग को एकदम हाई कर लेना है, अपने हिसाब से कर लेना है। ओके, मेन टॉपिक की बात करते हैं, हमें वीडियो क्वालिटी। Facebook Lite में गाइस हम लोग वीडियोस उतना देखते नहीं है, बट देखते भी है तो क्या हुआ, वीडियो क्वालिटी थोड़ा कम हो। लेकिन क्या करना है आप लोग को, यहाँ पे Facebook Lite में यहाँ पे नीचे ऑप्शन देखने को मिल जाता है वीडियो क्वालिटी का, और यहाँ पे उसी सेक्शन पे हमें लोएस्ट क्वालिटी वीडियो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिससे हम 20% तक डाटा को बचा सकते हैं। तो इसी पे क्लिक करते ही आप लोग का वीडियो का वीडियो का क्वालिटी कम हो जाएगा और उतना भी फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन 20% तक डाटा तो बच ही जाएंगे। और गाइस आप लोग चाहते हैं कि 40% डाटा बचे तो सिंपल से आप लोग data saver को ऑन करेंगे, जिससे आपको फ़ोटो और वीडियो का दोनों का क्वालिटी कम हो जाएगा। और गाइस आप लोग चाहते हैं कि हमें सिर्फ वीडियो का क्वालिटी कम करना है तो सिंपल सा इसी पे लोएस्ट क्वालिटी वीडियो पर क्लिक करके आप लोग 20% तक डाटा बचा सकते हैं और वीड फोटो क्वालिटी बहुत ही अच्छा आता है। I hope video पसंद आई होगी, लाइक कर, चैनल पर पहली बात है चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।